Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं JNU MCA masters in computer application के टोटल नंबर ऑफ सीट्स के बारे में। तो जितने भी ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो आप लोगों ने इस बार mca के लिए फॉर्म फिल किया है CUET का और JNU में सोच रहे हैं एडमिशन के लिए, तो इस वीडियो में पूरा देखिए। इस वीडियो में हम लोग कैटेगरी वाइज सीट्स के बारे में बात करेंगे। इसके अलावा जो है एग्जाम ट्रेजरी की तरफ से लास्ट टेन इलेवन ईयर्स का जो JNU का mca का एग्ज़ाम होता था, ऑब्जेक्टिव टाइप एग्ज़ाम होता था, वो क्वेश्चन पेपर भी कंपाइल करके प्रोवाइड किया जा रहा है। तो उस क्वेश्चन पेपर के लिए आपको कॉल या मैसेज करना on the number eight four four eight eight seven eight eight four nine. और जितने भी सीरियस कैंडिडेट्स हैं, आप लोग को JNU का Previous papers तो हंड्रेड परसेंट सॉल्व करना ही करना चाहिए, क्योंकि CUET में जब से JNU आ गया है तो एक इम्पॉर्टेंट होल्ड रखता है JNU, जहाँ पे क्वेश्चन पेपर के कंपाइलेशन, प्रिपरेशन से लेके सारा चीज़ JNU के हाथ में रहता है। और JNU के अगर आप स्टैंडर्ड के क्वेश्चंस को अगर आप सॉल्व कर पाते हैं तब तो आप टॉप रैंकर्स में हैं और टॉप रैंकर्स हैं तभी आपको JNU मिलेगा। तो यहाँ पे जो आपका masters in master computer application का जो mca का कोर्स है, ये school of computer and system sciences में आता है। तो यहाँ पे आप देखिएगा इसका जो कोड है MCAM। तो अगर हम लोग जनरल कैटेगरी की बात करते हैं, अनरिजर्व कैटेगरी की बात करते हैं, तो अनरिजर्व कैटेगरी में जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स है 23। वहीं शेड्यूल कास्ट की बात करें तो शेड्यूल कास्ट में टोटल नंबर ऑफ सीट्स हो जाते हैं 9। शेड्यूल ट्राइब में टोटल नंबर ऑफ सीट्स हो जाते हैं 4। PWD candidates के लिए जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं वो है 3। अगर हम बात करते हैं ओबीसी की, तो ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं 16 और ईडब्ल्यूएस के लिए टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं वो है 6। और टोटल सीट्स की अगर हम लोग बात करते हैं तो वो है 58। तो JNU में आप देख पा रहे हैं कि आप, आप जिस भी कैटेगरीज में बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी में जो है आपके टोटल नंबर ऑफ सीट्स कितनी अवेलेबल है। बाकी एक सेपरेट वीडियो में हम लोग अलग-अलग universirties के बारे में भी डिस्कस करेंगे जहाँ पे mca का कोर्स ऑफर किया जाता है। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें दिल्ली यूनिवर्सिटी में, तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में कितनी सीट्स हैं। इसके अलावा जो बहुत सारे कैंडिडेट्स के कॉल आते हैं तो उनका ये क्वेश्चन होता है कि सर लास्ट ईयर का कट ऑफ कितना था, तो उस कट ऑफ के बारे में भी सेपरेट वीडियो में हम लोग बातें करेंगे। लेकिन एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट है कि जब से JNU जो है इंक्लूड हुआ है CUET एंट्रेंस एग्जाम में, अगर JNU में आपको एडमिशन चाहिए तो आपको ये मान के चलना पड़ेगा कि CUET के एंट्रेंस एग्जाम में आपका कम से कम ये जो रैंक है 25 के अंदर होगा तभी आपको एडमिशन मिल पाएगा, क्योंकि JNU जो है सारे कैंडिडेट्स का पहला चॉइस होता है।
जो भी कैंडिडेट्स mca के लिए cuet का एंट्रेंस एग्जाम देते हैं उनका पहला चॉइस होता है कि मुझे jnu मिल जाए। इसीलिए इंपॉर्टेंट है कि आप सीट्स के अनुसार से देख लीजिए कि कितने लिमिटेड सीट्स हैं। आप ये नहीं बोल सकते हैं कि बहुत ज़्यादा सीट्स हैं। It's one of the, I mean, अब सारी universirties की बात करें तो jnu में सबसे कम शायद सीट्स हैं, तो इसलिए कंपटीशन लेवल काफ़ी बढ़ जाता है। और जो Exam Treasury की तरफ से जो क्वेश्चन कंपाइल करके दिया जा रहा है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ jnu का ही क्वेश्चन कंपाइल करके दिया जा रहा है, अलग-अलग universirties के पेपर्स दिए जा रहे हैं और साथ में आपको cuet के लास्ट ईयर के भी mca के क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड किए जाएंगे। तो जितना जल्दी से जल्दी आप उन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सके ताकि आपको पता चल सके कि आपका प्रिपरेशन लेवल क्या है, स्टैंडर्ड क्या है। और अभी एक महीने का टाइम है जहाँ पे आप अपने आ, सारे प्रिपरेशन को रिवाइज कर सकते हैं, रीचेक कर सकते हैं और जहाँ पे भी कमी है आप उसको इन्हांस कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर लें और चैनल को अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल भी दबा लें सो that जितने भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होते हैं वो सारा आपको मिलता रहे। इसके अलावा प्रिपरेशन से रिलेटेड और भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग इसी नंबर पे कॉल या मैसेज कर सकते हैं या वीडियो के कमेंट में भी जाके कमेंट कीजिए and will try to answer it as soon as possible. So thank you and we wish you all the best.